Hello students, welcome back to organized knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करने वाले हैं worksheet number seven four class six, विषय सामाजिक अध्ययन है और ये worksheet आपके लिए उनतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस के लिए शेड्यूल की गई है। आज की worksheet बच्चों बेहद आसान सी worksheet है, क्योंकि आज की worksheet में आप मानचित्र की दिशाओं के बारे में पढ़ेंगे और सभी बच्चों को दिशाओं के बारे में पहले से ही जो है पता होगा। सो, इसीलिए आज की worksheet काफ़ी इजी है। सो worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो, आज की worksheet में देखिए आपको क्या दिखाया गया है। यहाँ पे आपको एक मैप जो है वो दिखाया गया है। इस मैप में आप देखिए सामुदायिक केंद्र है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या दिखाया गया है, पी ओ यानी पोस्ट ऑफिस दिखाया गया है। ये दुकानें हैं, यहाँ विकास का घर है, शीला का घर है, ये करीम का घर है, ये फलोद्यान है, ठीक है, फलों का बाग है, ये विद्यालय है, ये खेल का मैदान है और ये ऊपर क्या दिखा रखा है, उत्तर दिशा दिखाई हुई है। तो इस तरह से जो है आपको ये मैप एक जो है दिखाया गया है। अब इस मैप के रिगार्डिंग आपसे जो है क्या पूछा जाएगा, आपसे कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाएंगे। और मैप में क्या होता है, मैप में एक पैमाना होता है जिसके द्वारा हम जो दूरियां हैं उनको दिखाते हैं। नेक्स्ट देखिए, उपरोक्त चित्र को ध्यान से देखिए। चित्र में दाईं तरफ ऊपर की ओर तीर का निशान है। तो ये देखिए, ये हमने अभी देखा, ये दाईं तरफ जो है ऊपर की ओर क्या है, एक तीर का निशान है जिसके साथ क्या लिखा हुआ है, उत्तर लिखा हुआ है, यानी ये उत्तर दिशा की ओर संकेत कर रहा है। अधिकतर मानचित्रों में दाईं तरफ ऊपर एक तीर का निशान होता है जिसके ऊपर ऊ लिखा होता है, ठीक है। यह तीर का निशान उत्तर दिशा को दर्शाता है। इसे उत्तर रेखा कहा जाता है। क्या कहा जाता है, उत्तर रेखा। जब आप उत्तर दिशा को जानते हो तब आप दूसरी दिशाएं जैसे पूर्व, पश्चिम तथा दक्षिण, ठीक है, इसके बारे में पता लगा सकते हैं। चित्र में चार चित्र में जो है चार मुख्य दिशाओं को दिखाया गया है। तो देखिए चार मुख्य दिशाएं कौन कौन सी हैं, उत्तर, दक्षिण, पूर्व तथा पश्चिम। तो ये चित्र है, इसके अंदर अगर आप ध्यान से देखें तो इस तरह से ये क्या है, ये दिशा उत्तर है बच्चों, ये दिशा है नीचे की तरफ होता है दक्षिण, नीचे की तरफ क्या है, दक्षिण। और आपके दाएं हाथ की तरफ जो है यहाँ इस तरफ होता है पूर्व और बाएं हाथ की तरफ है पश्चिम। क्लियर है, क्या है बच्चों, पश्चिम, ठीक है। तो उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम। और ये जो ये जो दिशाएं होती हैं इनको प्रधान दिग्बिंदु कहा जाता है। क्या कहा जाएगा, प्रधान दिग्बिंदु। अब इसके बाद देखिए इसमें बीच की चार दिशाएं हैं। बीच की चार दिशाएं कौन कौन सी हैं, अब देखिए ये कौन सी है, ये उत्तर है ना, तो इसके बीच की ये जो दिशा होगी ये उत्तर पूर्व दिशा होगी। तो यहाँ पे मैं लिख रही हूँ ये कौन सी दिशा हो जाएगी, उत्तर पूर्व। उसके बाद पूर्व और दक्षिण के बीच में कौन सी दिशा होगी, दक्षिण और पश्चिम के, पूर्व और दक्षिण के बीच में, ठीक है।
पूर्व और दक्षिण के बीच में होगी पूर्व दक्षिण, तो ये कौन सी हो जाएगी? पूर्व दक्षिण। उसके बाद देखिए दक्षिण और पश्चिम है, तो दक्षिण और पश्चिम के बीच में ये रहेगी पश्चिम दक्षिण दिशा, ठीक है। और उत्तर और पश्चिम के बीच में रहेगी उत्तर पश्चिम दिशा। क्लियर है। तो मेन जो है चार प्रधान दिग्बिंदु हो गए और उसके बीच में चार जो है क्या हो गई, अन्य दिशाएं हो गई। और कौन कौन सी हैं? उत्तर पूर्व, <clears throat> ये उत्तर पूर्व है, दक्षिण पूर्व ये दक्षिण जो है पूर्व है, उत्तर पश्चिम ये उत्तर पश्चिम है और दक्षिण पश्चिम ये दक्षिण पश्चिम है। क्लियर है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, इन बीच वाली रेखाओं की मदद से किसी भी स्थान की सही स्थिति का पता लगाया जा सकता है। तो बीच की जो ये रेखाएं हैं इनकी हेल्प से किसी भी हम जो है आ, सही स्थिति का पता लगा सकते हैं कि कोई भी स्थान वो किस दिशा में है। सो, आप देखिए यहाँ पे कुछ जो है प्रश्न आपको दिए गए हैं। पहला प्रश्न है, निम्न स्थान किन दिशाओं में हैं? विकास के घर से सामुदायिक केंद्र। तो विकास का घर ढूंढ लेंगे पहले और फिर सामुदायिक केंद्र यानी कम्युनिटी सेंटर, ठीक है। तो ये है विकास का घर, क्लियर। और ये है सामुदायिक केंद्र। तो विकास के घर से अगर हम चलते हैं तो ये किस दिशा में है, तो ऐसे देख लीजिए ये किस दिशा में है, ये विकास के घर से उत्तर की दिशा में है, ठीक है। विकास के घर से ये किस दिशा में है बच्चों? उत्तर की दिशा में। तो हम यहाँ पे आंसर लिख देंगे किस दिशा में है, उत्तर दिशा में। तो आप यहाँ से आंसर लिख दीजिए, साथ साथ लिख लीजिए बेटा, उत्तर दिशा में, ठीक है। आंसर हो जाएगा उत्तर दिशा में। नेक्स्ट प्रश्न दो है, खेल के मैदान से फलो उद्यान की दिशा। तो खेल का मैदान और फलो उद्यान देखेंगे। खेल का मैदान से फलो उद्यान की दिशा क्या होगी, ये देखिए ये खेल का मैदान है। अब खेल के मैदान से और ये है फलो उद्यान। अब देखिए हम यहाँ ऐसे आ रहे हैं तो ये कौन सी दिशा हो गई, आपने ऐसे किया था ना, ये आपकी जो है उत्तर है, तो ये कौन सी है आपकी दक्षिण, ये आपकी यहाँ पे दक्षिण दिशा हो जाएगी। तो जो है दक्षिण दिशा की तरफ जो है क्या है, खेल के मैदान से फलो उद्यान है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या लिख देंगे, यहाँ पे आप लिख देंगे दक्षिण, ठीक है, यहाँ पे आप लिख देंगे दक्षिण। नेक्स्ट दिया गया है क्वेश्चन नंबर थ्री, दुकानों से विद्यालय की दिशा। तो हम दुकान और विद्यालय देख लेंगे। दुकानों से विद्यालय की दिशा क्या होगी। सो हम यहाँ पे देखिए दुकानों से विद्यालय की दिशा देखनी है तो हम पहले दुकान देख लेते हैं। ये देखिए ये क्या है, ये सारी दुकान है और विद्यालय जो है ये क्या है, विद्यालय। तो आप ऐसे करके देख सकते हो, ठीक है। तो जो है यहाँ पे दुकान है तो दुकान से जो है किस तरफ जाएंगे, ये जो है आपकी दिशा हो जाएगी पूर्व। तो विद्यालय किस दिशा में है बच्चों, विद्यालय है पूर्व दिशा में, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख देंगे पूर्व दिशा में। कौन सी दिशा में हो जाएगा, पूर्व दिशा में। तो ऐसे आप इसको लिख लेंगे। खेल के मैदान से फलोद्यान की दिशा कौन सी थी? दक्षिण। और विकास से घर विकास के घर से सामुदायिक केंद्र कौन सी दिशा में था? उत्तर दिशा में। ठीक है बेटा, तो इस तरह से आप इसको अपनी worksheet को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये थी आपकी आज की worksheet जिसमें आपने दिशाओं के बारे में सीखा और I hope आपको ये दिशाएं अब बिल्कुल क्लियर हैं। आप पहचान सकते हो कि कौन सी दिशा जो है वो हम कैसे उसको देख सकते हैं, कैसे बता सकते हैं कि हमारे चारों ओर कोई भी स्थान जो है वो किस दिशा में है। सो ये थी आपकी आज की worksheet and thanks for watching students. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ।